नमस्कार दोस्तों, कुछ स्कैम रशिया एंड युक्रेइन वार की वजह से मार्केट की हालत कुछ लास्ट दिनों में खराब हो गई और आप उस मौके का फायदा उठा सकते हैं वारन बफेट कहते हैं कि इन्वेस्ट के लिए ग्रीडी तब होना चाहिए जब मार्केट फियर में हो जैसा कि अब है इस मौके का फायदा उठा कर आप इस टाइम पर इन्वेस्ट कर सकते हैं चलिए हम आपको कुछ ऐसे स्टाउक्स बताते हैं जिनको जितना मार्केट गिरे उतना ज्यादा खरीच सकते हो पहला है नालको लिमिटेड चलिए इस कमपनी की कुछ खास बाते बताते हैं कमपनी का करेंट स्टाउक प्राइज 117.40 रुपे है नैशनल अलुमिनियम कमपनी लिमिटेड ये एक भारत सरकार की कमपनी है ये कमपनी अलुमिनियम उत्पादन करती है कमपनी बॉकसाइड माइन्स और अलुमिनियम रीफाइनरी और इशा की कोरा पुट से करती है कमपनी की पावर पॉइंट 1200 MW एंग्वल में है और कम्पनी विंड पावर प्लांट और सोलर प्लांट में भी बिजनेस कर रही है। कम्पनी की अलुमीनियम से 56 प्रतिशत और कैमिकल से 44 प्रतिशत तक प्रॉफिट आता है। ये इंडिया पे 58 प्रतिशत और बाहर 42 प्रतिशत प्रोड़क बेचता है। राकेश जुनजुनवाला की 1.36 प्रतिशत कमपनी में हिस्सेदारी है। कमपनी का मार्केट कैप 19,982 करोड रुपए का है। कमपनी का 51.28 प्रतिशत हिस्सेदारी प्रोमोटर गवर्मेंट आफ इंडिया के पास है। कमपनी पिछले एक साल में 5.79 प्रतिशत सेल्स ग्रोथ और 840.12 प्रतिशत की प्रोफिट ग्रोथ पर है। कमपनी का पास 46.11 करोड का कर्ज है। कमपनी 2021 में 1299 करोड का प्रोफिट किया था। कमपनी की पी ए रेशियो 8.8, बुक वैल्यू 63.18 रुपए और फेस वैल्यू 5 रुपए की है। कमपनी 3.22 प्रतिशत की डिविडेंट देती है। कमपनी का बिजनेस अलुमीनियम सेक्टर पर है बविश्य में कमपनी अच्छा कर सकती है। इसमें आप रिसर्च करके इन्वेस्ट कर सकते हैं। दूसरे पर है ट्रिडेंट लिमिटेड। चलिए इसके बारे में कुछ जानते हैं। कमपनी का करेंट स्टॉक 50.50 रुपए है। कमपनी का बिजनेस टेक्स्टाइल सेक्टर में जुड़ा हुआ है। कमपनी यांस, बाथ लाइन, कैमिकल, कैप्टिव पावर बनाती है। कमपनी का क्लाइंट, कैलविन क्लेन, H&M, ITC होटेल, एमाजोन इसी बड़े नाम है। कमपनी का रिवेन्यू प्रोड़क्ट वाइज, कॉपियर बिजनेस 52 प्रतिशत और नॉन कॉपियर बिजनेस 48 प्रतिशत और सेगमेंट वाइज, पेपर एंड कैमिकल, 15.5 प्रतिशत और टेक्स्टाइल, 84.5 प्रतिशत है। 2021 अप्रेल में कमपनी 6 न्यू स्टोर्स ओपन कर चुकी है, पूरे इंडिया में कमपनी के पास 18 शोरूम है, कमपनी अभी न्यू आइडियास पर काम कर रही है, जैसे की बिना कैमिकल यूज करके टावल बनाना, उसे एंवाइमेंट का फायदा होगा। 2021 में साल 345 करोड का प्रॉफिट कर चुकी है, कमपनी के पी ए रेशियो 32.86 और फेस वैल्यू एक की है, कमपनी 0.84 प्रतिशा तक का डिविडेंड देती है, भविश्य में कमपनी टेक्स्टाइल सेक्टर में ग्रोथ पा सकती है, स्टॉक मार्किट से जुड़ी जानकारी क के लिए अन्प्रिनियोर चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन जरूर दबाएं जिससे कि आपके पास हमारी वीडियो तुरंत पहुंच सके, साथ ही डिस्क्रिप्शन में दिये गए लिंक से आपके लिए बनाए गए टेलिग्राम चैनल को जरूर जोइन करें धन्यवाद